यसु के जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम मुबशर अयाज़ भट्टी है और मेरा ताल्लुक़ यूनिवर्सल गॉस्पेल असेंबली चर्च से है और हमारा चर्च मुशर्रफ कॉलोनी हॉक्सबे में भी है और एक चर्च हमारा बल्दिया टाउन सेक्टर नाइन में भी है और हम खुदावंद की खिदमत करते हैं। सो मैं खुदावंद का शुक्र और उसकी तारीफ़, उसकी तमजीद करता हूँ इस बात के लिए कि खुदावंद ने मुझे मौका दिया कि मैं Grace Network चैनल में आकर खुदावंद की खिदमत को सर अंजाम दूँ। मैं खुदा का शुक्र, उसकी तारीफ़ करता हूँ। मैं खुदावंद के खादिम पास्टर दानिश पीटर का और उनकी पूरी टीम का खुदावंद के हजूर दुआ करता हूँ और उनके लिए बरकत चाहता हूँ कि खुदावंद इस पूरे नेटवर्क को और उनकी पूरी टीम को अपने जलाल के लिए बहुत ज़्यादा सर्फ इस्तेमाल करे। सो खुदावंद इस पूरी टीम को बड़ी बरकत दे। सो हम बाइबल मुक़द्दस में से देखते हैं मरकुस रसूल की इंजील उसका पहला बाब, पहले बाब की 21वीं आयत से लेके 28वीं आयत तक हम Kalam-e-Sadaqat में से देखेंगे। यहाँ पर हम बाइबल मुक़द्दस में से देखेंगे, फिर वो कफरनहूम में दाखिल हुए और वो फ़ी अल्फौर सब्बत के दिन इबादत खाना में जाकर तालीम देने लगा और लोग उसकी तालीम से हैरान हुए क्योंकि वो उनको फ़कीहों की तरह नहीं बल्कि साहिब अख्तियार की तरह तालीम देता था। और फ़ी अल्फौर उनके इबादत खाना में एक शख्स मिला जिसमें नापाक रूह थी। वो यूँ कहकर चिल्लाया कि ए यसू नासरी, हमें तुझसे क्या काम? क्या तू हमको हलाक करने आया है? मैं तुझे जानता हूँ कि तू कौन है, खुदा का क़ुद्दूस है। यीशु ने उसे झिड़क कर कहा, चुप रह और इसमें से निकल जा। पस वो नापाक रूह उसे मरोड़ कर और बड़ी आवाज़ से चिल्ला कर उसमें से निकल गई और सब लोग हैरान हुए और आपस में ये कहकर बहस करने लगे कि ये क्या है, ये तो नई तालीम है। वो नापाक रूहों को भी अख्तियार के साथ हुक्म देता है और वो उसका हुक्म मानती हैं। और वो फिलफौर उसकी शोहरत गलील की और उस तमाम नवाही में हर जगह फैल गई। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीला से तमाम देखने और सुनने वालों को खुदा बड़ी बरकत दे, आमीन। सो मेरे अज़ीज़, बाइबल मुक़द्दस में से हम इन आयात के मुताबिक देखेंगे और आज का जो हमारा मजमून है वो ये है कि खुदा का क़ुद्दूस।
हम इस बात को जानते कि खुदा की बहुत सारी सिफात हैं, जैसे खुदा मेहरबान है, खुदा भला है, खुदा रहीम है, खुदा कादिर है। लेकिन ऐसी सिफत हमारे खुदा की जो तमाम माबूदों से उसे अलग बयान करती है। लफ्ज़ जो कदूस है, अगर हम इसे इब्रानी ज़ुबान में इसका तर्जुमा देखें तो इसका मतलब बनता है अलहदा, मुनफरिद। और इसका उर्दू में जो तर्ज, तर्जुमा बनता है वो ये है पाक। इसका मतलब ये है कि हम जिस खुदा को पाक कह रहे हैं वो अलग है, वो मुनफरिद है, वो अनोखा है, वो निराला है, वो नायाब है और वो दुनिया के सारे खुदाओं से मुनफरिद खुदा है। खुदा अपनी मखलूक से अलग है और तमाम बुराइयों से अलग है। खुदा गुनाह ना कराता है, ना वो गुनाह कर सकता है, ना किसी से गुनाह करने पर आमादा करता है किसी को। अय्यूब की किताब में हम देखते हैं, वहां पे लिखा कि ये हरगिज हो नहीं सकता कि खुदा शरारत का काम करे और कादिर मुतलक बदी करे। और हबकूक की किताब में लिखा है कि खुदा की आंख जो है वो पाक है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, अगर आज का कलाम हम अपने अंदर रहेंगे, इसको अपने अंदर रखेंगे, तो हमारा जो लाइफ स्टाइल है, हमारा जिंदगी का जो रहन सहन है, वो बिल्कुल तब्दील हो सकता है, चेंज हो सकता है। इबादत का जो हमारा मयार है वो तब्दील हो सकता है, बदल सकता है। तो इसलिए हमें बाइबल मुकद्दस में देखना है, कोई ऐसा लफ्ज नहीं। हम देखते हैं कि वाहिद ऐसा लफ्ज है जो आसमान पर दस साल से नहीं, बीस साल से नहीं, या कई और सालों से नहीं, बल्कि कई सदियों से जो है एक ही लफ्ज जो है हमें नजर आ, नजर आता है, जो अज़ल से हमें बाइबल मुकद्दस में नजर आ, नजर आता है, और वो है कदूस। हम बाइबल मुकद्दस में देखते हैं कि खुदा को जो है बाइबल मुकद्दस कदूस कहती है, और इस लफ्ज ने खुदा के इर्द गिर्द की फिजा को जो है घेरा हुआ है। और वो लफ्ज रहीम, मेहरबान कोई नहीं, बल्कि सदियों से सराफीम इसे दोहराते रहते हैं और उसे कदूस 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 कहते रहते हैं। इस लफ्ज में ऐसी कुदरत है कि फरिश्तों की जबानें आज तक नहीं थकी और ना खुदा के कान इसे सुन सुनकर थके हैं। सदियां गुजर गई, लेकिन आसमान पर एक लफ्ज से खुदा की परस्तिश होती हुई हमें नजर आती है, और वो है कदूस। मैं आपको बताता चलूं कि इस लफ्ज की परस्तिश को खुदा एंजॉय कर रहा है।
लिखा है बाइबल मुकद्दस में कि खुदा नूर है और खुदा उस नूर में रहता है जहां तक किसी की रसाई नहीं होती। खुदा नूर है और जिसने नूर को बनाया वो भी खुदा है, और खुदा पाक है, जिसने कदूसियत बनाई वो भी खुदा है, और जिसने हम देखते हैं सब कुछ बनाया वो भी कदूस खुदा है। सोचें कि हमारा खुदा कितना पाक और कितना कदूस खुदा है। अरबी ज़बान में खुदा का एक नाम है अल कदूस। इसका मतलब है हर तरह की ऐब से पाक। आपकी सोच वहां तक नहीं जा सकती, वहां तक नहीं पहुंच सकती जहां तक हमारा खुदा पाक खुदा है, कदूस खुदा है। हमारी पाकीज़गी क्या है? उसकी ज़ात के सामने ज़रा के बराबर भी नहीं है। खुदा उनका नबी यूहन्ना इस्तिबागी कहता है कि जो मेरे बाद आता है मैं उसकी जूती का तस्मा खोलने के काबिल नहीं। क्या ही कुदरत है हमारे खुदावंद की कि उसकी कुदूसियत की क्या मर्तबा है, क्या रोब है, क्या अजमत है, क्या जलाल है हमारे खुदावंद का, जो पाक है, जो कुदूस खुदा है हमारा। जो उसकी हजूरी में आते हैं खुदा उन्हें पाक कहता है, और खुदा ने फरिश्तों को भी पाक किया। और बाइबल मुकद्दस में यशायाह की किताब फरमाती है कि खुदा का बाजू पाक है, और ज़बूर की किताब में लिखा कि ऐ खुदा अपनी पाक रूह को मुझसे जुदा ना कर। तो हम देखते हैं कि खुदा का बाजू पाक है, उसकी रूह पाक है, और फिर ज़बूर में लिखा कि खुदा के कौल पाक हैं और खुदा के फैसले पाक हैं, उसकी आंखें पाक हैं, उसकी ज़बान पाक है, उसका रूह पाक है। और मैं आपको ये बताता चलूं कि खुदा हमारा सरासर पाक खुदा है, कदूस खुदा है। यहूदी लोग जब कुछ लिखते थे तो जहां यहोवा का नाम आता था तो कलम उधर रख कर तो पहले वो गुस्सा करने जाते थे और कलम तोड़ देते थे। फिर दूसरी बार जब वो कुछ लिखते थे जहां यहोवा खुदा का नाम आता था तो दोबारा वो गुस्ल करने जाते थे। और जिस कलम से एक बार उन्होंने नाम लिख दिया दूसरी बार उस कलम का वो इस्तेमाल नहीं करते थे। इसका मतलब ये कि बनी इसराइल कौम, यहूदी कौम इस बात को जानती थी कि हमारा खुदा कुदूस पाक खुदा है। और यहूदी यहोवा का नाम लिखने से पहले गुस्ल करते थे, इन्हें पता है कि हमारा खुदा पाक है, उसका नाम भी पाक है। जैसा कि बाइबल मुकद्दस में लिखा है, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है तेरा नाम पाक माना जाए। इसलिए पहला शामिल उसके दूसरे बाब की दूसरी आयत में लिखा है कि रब जैसा मुकद्दस कौन है। यहां पे सवाल है, कोई है उस जैसा मुकद्दस, कोई पाक, कोई कुदूस है उसके जैसा?
मेरे अजीज़ों, कोई भी नहीं है। लिखा है कि खुदा का हम मुवाजना जो है किसके साथ कर सकते हैं, किसके साथ उसकी बराबरी कर सकते हैं, या कौन उसके बराबर हो सकता है, कौन उसके जैसा हो सकता है। मैं आपको बताता चलूं कि गैर कौमें जब अपने मंदिरों में जाती थी और ख़ासकर जो यूनानी थे उनके मंदिरों में ऐसा होता था कि उन वो अपनी पाकीज़गी को, अपने पाकीज़गी के मेयार को वो इस तरह रखते थे कि जब उनके मंदिरों में कोई आता था तो उनके मंदिरों में औरतें होती थी और बाहर से कोई मर्द आता था और उनसे बदी करते थे। इसी तरह फिर उनके मंदिरों में ए, मर्द हजरात भी होते थे। फिर जब कोई औरत उनके मंदिरों में आती थी तो वो उन लड़कों से, मर्दों से बदी करते थे। और उनका पीछे बैकग्राउंड ये था, मतलब ये था कि हम अपने देवी देवताओं को खुश करते हैं, ये हमारी पाकीज़गी का निशान है। लेकिन मैं आपको बताता चलूं, पाकीज़गी ये नहीं है, ये पाकीज़गी का मेयार नहीं है। बाइबल मुकद्दस का जो खुदा है, मेरा आपका जो खुदा है, वो सरासर पाक है, उसके अंदर कोई बदी नहीं है। यशायाह की किताब में हम देखते हैं, यशायाह नबी की रोया में छठे बाब में, वहां पे हम देखते हैं कि सराफीम खुदा के फरिश्ते हैं और सदियों से वो एक ही सुर को निकाल रहे हैं और वो सुर जो है, उन सुर में से जो अल्फाज निकलते हैं वो अल्फाज, वो लफ्ज हैं कुदूस कुदूस कुदूस। मैं आपको बताता चलूं कि यशायाह ने अपनी किताब में लफ्ज कुदूस को तीस दफा जिक्र किया है, कुदूस लफ्ज का, क्योंकि यशायाह ने खुदा की कुदूसियत के बड़े भेद को खोला है। क्या ही बात है सराफीम की कि खुदा को वो कुदूस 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 कहते रहते हैं। हम सबको भी मिलकर और अपनी दुआओं में खुदा को कुदूस कहने की जरूरत है। मुकाशिफा की किताब उसके सातवें बाब में भी हम देखते हैं कि खुदा के फरिश्ते जो है आसमान पर 24 घंटे जो है खुदा को कुदूस कहते हैं, खुदा की परस्तिश हो रही है 24 घंटे। और चौथे बाब में लिखा है आठवीं आयत में कि वो बगैर आराम लिए खुदा को दिन और रात कुदूस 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 कहते रहते हैं। जो खुदा के लोग हैं वो इस बात को जानते हैं कि हमारा खुदा जो है वो कुदूस पाक खुदा है, उसके अंदर कुदूसियत है, और वो इस बात को जानते हैं और वो इकरार करते हैं। फरिश्ते इस बात का इकरार करते हैं आसमान पर, कुदूस कुदूस कुदूस। क्या ही इस लफ्ज में कुदरत है, दबदबा है, रोब है कि खुदा ने कभी ये नहीं कहा कि इस लफ्ज को अब ख़त्म कर दो, अब किसी और लफ्ज से मेरी परस्तिश करो। खुदा कभी इस लफ्ज से तंग नहीं आया, बल्कि वो इस लफ्ज से खुश है।
एक मुसन्निफ ने बड़ी खूबसूरत बात कही और वो बयान करते हैं कि, कि हर सेकंड के बाद फरिश्तों पर खुदा का भेद खुलता रहता है, यानी कि हर सेकंड के बाद वो खुदा को कुदूस कुदूस कहते हैं और हर सेकंड के बाद एक भेद उन पर खुलता है। तो हम देखते हैं बाइबल मुक़द्दस में चारों जानदार रात दिन बगैर आराम लिए खुदा को कुदूस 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 कहते रहते हैं। हमारी परस्तिश का मेयार क्या है? हम कितना खुदा को कुदूस कहते हैं, कितना पाक कहते हैं। हालांकि खुदा पाक है, लेकिन हम कितना कहते हैं। आज हमें इन बातों को जानने की ज़रूरत है कि हम खुदा उनको कितना पाक कहते हैं, हालांकि वो है, लेकिन हम कितना कहते हैं। हमें इन बातों पर गौर करने की ज़रूरत है। खुदा ने क्यों नहीं इस लफ्ज़ को तब्दील किया? वो खुदा ये भी कह सकता था कि अब इस लफ्ज़ को ख़त्म करे, कुदूस को हटा के भला भला कहना चाहिए, रहीम रहीम कहना चाहिए, यहाँ जो तख्त पर बैठा है और किसी और लफ्ज़ से इसकी ताज़ीम की जाए। लेकिन खुदा ने कभी भी इस लफ्ज़ को पीछे हटा के किसी दूसरे लफ्ज़ को आगे नहीं रखा, बल्कि खुदा को ये लफ्ज़ बहुत पसंद है, क्योंकि खुदा की जो ज़ात है उसकी ज़ात के मुताबिक ये लफ्ज़ बिल्कुल जो है परफेक्ट है। बाइबल मुक़द्दस में हम देखते हैं यशायाह की किताब उसके छठे बाब की पांचवीं आयत में यहाँ पे लिखा कि तब मैं बोल उठा के मुझ पर अफसोस, तब मैं बोल उठा के मुझ पर अफसोस। जिस बंदे पर खुदा का मुकाशफा खुल जाता है या जिस बंदे की जिंदगी पर खुदा का मुकाशफा जो इसे मिल जाता है जिंदगी पर, उसके गुनाह बेनकाब हो जाते हैं। उसने यानी कि यशायाह ने देखा कि आसमान पर खुदा की परस्तिश हो रही है, उस कुदूस खुदा की परस्तिश हो रही है, और उसने इस बात का इकरार किया और उसने अपने आप को कहा कि मुझ पर अफसोस। उसने देखा मैं तो इस मयार में नहीं हूं, लेकिन आसमान पर खुदा की परस्तिश हो रही है, खुदा को कुदूस कहा जा रहा है। उसने अपने आप को कहा मुझ पर अफसोस। हम जितना खुदा के करीब जाएंगे हम उतना ही अपने आप पर अफसोस करेंगे, यानी कि हमारे गुनाह बेनकाब होते जाएंगे। इसी तरह लिखा है बाइबल मुक़द्दस में, यशायाह कहता है कि मुझ पर अफसोस, मैं बर्बाद हुआ। क्या कभी इंसान ने कभी ऐसा किया है कि अपने आप पर अफसोस किया हो? लेकिन यहाँ पे हम देखें खुदा के बंदा ने जो है कहा है कि मुझ पर अफसोस, मैं तो बर्बाद हुआ।
वजह आज लोग खुदा की पाकीज़गी को जान नहीं पाते। जो भी ईमानदार खुदा की हुजूरी में जाना शुरू करेगा, खुदा आप पर अपनी कुदूसियत का भेद खोलेगा, खुदा आप पर अपनी पाकीज़गी का भेद खोलेगा और आपको वो प्योर करता जाएगा। उसके करीब जाकर तो देखो, उसके करीब आकर तो देखो। कभी हम उसके करीब जाते नहीं हैं तो हमें उसकी कुदूसियत के बारे में क्या इल्म होगा। सुनिए जरा गौर से, लफ्ज कुदूस तीन बार क्यों आया है? मैं आपको बताता चलूं, तीन बार इसलिए आया कि बाप कुदूस है, बेटा कुदूस है, रूहुल कुदुस कुदूस है। आसमान पर तसलीस की पाकीज़गी की परस्तिश चौबीस घंटे हो रही है, यानी कि बाप पाक कुदूस है, बेटा पाक कुदूस है और रूहुल कुदुस पाक कुदूस है। इसलिए तीन बार बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है कुदूस कुदूस कुदूस। बाइबल मुक़द्दस में हम देखते हैं छठे महीने जिब्राइल फरिश्ता मरियम के पास आता है और वो पैगाम देता है कि तेरा बेटा होगा तो उसका नाम यीशु रखना। मरियम ने ये कहा, ये क्यों कर हो सकता है जबकि मैं किसी मर्द को नहीं जानती। लिखा है कि रूहुल कुदस तुम पर नाजिल होगा, यानी कि वो जो कुदूस है, जो ते-, तीसरा अकनूम है, यानी कि वो दूसरे अकनूम को तुझे देने के लिए तुझ पर साया करेगा। क्यों? जो दरमियानी कुदूस है वो बाप का बेटा है, लिहाजा मरियम जो तुम्हारे बतन में आएगा वो आसमानी तुख्म से नहीं आएगा, नहीं आएगा, बल्कि कोई ऐसा डीएनए नहीं होगा वो, बल्कि वो भी पाक होगा, कुदूस होगा। इसी सबब से वो मौलूद मुक़द्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। तो इसलिए मेरे अजीज़ों, हमें इस बात को याद करना है कि हमारा खुदा कुदूस खुदा है। हम इस बात को देखते हैं बाइबल मुक़द्दस में। इसके बाद फिर यह हुआ कि यूसुफ और मरियम अपने पलोठे बेटे को यानी कि यीशु को हैकल में लेकर गए पाक करने के लिए, क्योंकि शरीयत में लिखा है कि पेलोठों को खुदा पाक करता है। लेकिन यूसुफ और मरियम यह ये नहीं जानते थे, उन्हें यह नहीं पता था कि जिसको पाक करने के लिए हम लेके जा रहे हैं वो तो खुद उनको पाक करने वाला है, वो तो खुद कुदूस है। हम किसको यहाँ पे पाक करने के लिए आए हैं? फिर लिखा है कि मसीह खुदावंद बड़ा होकर जवान हो गया और बा आवाज बुलंद होकर कहता है कि कौन है जो मुझ में गुनाह को साबित करे। यीशु मसीह ने ऐलानिया कह दिया कि कोई ऐसा हो सामने आ जो मेरी जिंदगी पर मुझ पे गुनाह को साबित करे, क्योंकि वो पाक है, कुदूस है, उसकी आसमान पे परस्तिश होती है। हम भी उसकी परस्तिश करते हैं, लेकिन अगर हम परस्तिश के लेवल को जान जाएं। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है मरकुस की इंजील उसके पहले बाब की तेईसवीं चौबीसवीं आयत में, इसी चैप्टर में एक इबादत एक इबादत खाना में एक शख्स में नापाक रूह थी। तो यहाँ पर गौर करते कि उसने यस्सु से कहा, ए यस्सु नासरी, हमें तुझसे क्या काम, हमें तुझसे क्या काम। यहाँ जमा का लफ्ज है हमें, और फिर लिखा है कि मैं तुझे जानता हूँ। अब यहाँ पे एक लफ्ज लिखा है कि मैं, यानी कि वाहिद, वो कहता है कि मैं तुझे जानता हूं, तू खुदा का कदूस है। यहाँ पर मैं आपको यह बताना चाहता हूं, यहाँ पर बदरुओं के सरदार ने इस बात का इकरार किया, यानी कि मैं बोलकर मैं तुझे जानता हूं कि तू खुदा का कदूस है। हमारे लिए बड़ी खुशी की बात यह है कि बदरुएं भी यीशु मसीह को कदूस और पाक कहती हैं। ऐसी पाकीज़गी है, ऐसी कदूसियत है हमारे खुदा में कि शरीयत में लिखा था किसी नापाक चीज़ को छुआ जाए तो इंसान छूने वाला भी नापाक हो जाता है, लेकिन यीशु जिसे छूता है वो पाक हो जाता है। आज हमें उस खुदा को पाक कहने की, मानने की और पाकीज़गी में खुदा उनकी परस्तिश करने की ज़रूरत है। खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे। आइए हम खुदा के हुज़ूर दुआ करें। खुदावंद अज़ीम पाक खुदा मेहरबान आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं। खुदावंद तो अज़ीम पाक मेहरबान कुदूस खुदा है। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं आज के कलाम के लिए, आज की रूहानी खुराक के लिए, तेरी मुकद्दस बातों के लिए खुदावंद जो खुदावंद यहाँ पर बयान की गई हैं। खुदावंद दुआ करते हैं कि खुदावंद जितने लोग इस तेरे कलाम को सुने, खुदावंद तू उन्हें हमेशा की तरह जो तेरे कलाम को ईमान से सुनते हैं उन्हें बरकत देना। तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं। एक बार फिर खुदा मैं इस Grace Network और पास्टर दानिश विटर के लिए बरकत और सलामती चाहता हूँ और दुआ करता हूँ कि ये नेटवर्क जो है बहुत ज़्यादा तेरे जलाल के लिए आगे बढ़े और सर्फ हो। तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं यीशु के नाम से, आमीन।